अस्सलाम वालेकुम टू my YouTube family. उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। मैं आज आपके साथ लेके आई हूँ Kaddu goshat की लजीज तरीन रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही आसान है मेरे स्टाइल में। चलें जी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको जो जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो आप देख लें। कद्दू चाहिए जिसको लौकी भी कहते हैं, यहाँ पे छोटे साइज़ में मिलते हैं, लंबे भी मिलते हैं। तो मैंने छोटे गोल वाले लौकी लिए, दो लिए थे, उसको धो के छील के काट लिए मैंने। आपने भी जो भी आपको पसंद है, लंबे वाले छोटे वाले, जो भी आपके घर में अवेलेबल है आप वो लें, उसको धो लें, काट लें। और उसके साथ साथ आपको जो मसाला जात चाहिए वो मैं आपको दिखाती हूँ। आपको चाहिए जिंजर, जिसको मैंने कद्दूकश कर लिया है। दो अदद टमाटर चाहिए जिसको मैंने धो के चॉप कर लिया है। और लहसुन चाहिए आपको तकरीबन एक जुआ जिसको कहते हैं लहसुन का। और ग्रीन चिलीज़ चाहिए आपको तीन, दो से तीन अदद। हल्दी, सूखा धनिया, नमक, लाल मिर्च। मटन चाहिए हाफ़ के जी से थोड़ा सा ज़्यादा मेरे पास मटन है। दो प्याज मैंने कट कर लिए दरमियाने साइज़ के। और आप देख सकते हैं कि मेरे पास कोरिएंडर है जिसको मैंने चॉप कर लिया है। धो के कोरिएंडर को चॉप करके साइड पर रख लिया, जो कि एंड में हमारे सालन के अंदर जाएगा। तो ये टोटल चीज़ें हैं जो हमें चाहिए। सबसे पहले हमने देगची ले लें, प्रेशर ले लें, जिसमें भी आप बनाना चाहते हैं। मैं प्रेशर कुकर में बना रही हूँ ताकि जल्दी से मेरी हंडिया तैयार हो जाए। मुझे प्रेशर में बनाना आसान लगता है, वैसे तो मैं देगची में बनाती हूँ लेकिन ज़्यादा टाइम लगता है, तो टाइम सेविंग है प्रेशर आपके लिए अगर आप यूज़ करना चाहें तो। ताज़ा गोश्त है वैसे बहुत जल्दी बन जाता है। सबसे पहले आपने ऑयल गर्म किया, उसके अंदर आपने अपने दो अदद जो प्याज काट के रखे थे वो आप इसके अंदर डाल दें। प्याज को बहुत ज़्यादा आपने ब्राउन नहीं करना, आपको हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है अपने प्याज को। अमूमन तो ये कद्दू बनाने के दो तरीके होते हैं। एक तो आप गोश्त में सारा कुछ डाल दें और उसको प्रेशर दे दें, और दूसरा तरीका ये है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आपने पहले प्याज को थोड़ा सा ब्राउन करना है और उसके अंदर आपने मीट डालना है, जिंजर गार्लिक पेस्ट डालना है। जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ, मेरा प्याज आप देख सकते हैं कि हल्का सा ब्राउन हो गया है। अब मैं इसके अंदर अपने मसाला जात ऐड करूँगी। सबसे पहले इसके अंदर जाएगा जिंजर, और जिंजर के बाद इसके अंदर जाएगा गार्लिक। गार्लिक को मैंने क्रश इसलिए नहीं किया क्योंकि ये ख़ुद से ही इसके अंदर जिसे कहते हैं ना गल जाएगा, और मैं प्रेशर भी दूंगी तो आपको एंड पे ये नज़र नहीं आएगा। गार्लिक के बाद अपने अपना मीट ऐड कर देना है इसके अंदर। थोड़ी देर आप इसको पकाएं, मीट का कलर ताकि अच्छे से चेंज हो जाए और उसकी थोड़ी बहुत जो मीट की अपनी एक होती है ना खुशबू कह लें या जो भी, वो जो हमक टाइप होती है वो इस तरह भूनने से बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अब यकीन करें इतना मज़े का ये Kaddu goshat तैयार होता है। आपने इस स्टाइल से ज़रूर ट्राई करना है, मेरी रेसिपी से जस्ट वंस आपने ट्राई करना है और आपने ज़रूर फीडबैक देना है। बहुत मज़े का बना था।
तो जी आपने मीट को हल्का सा भूनना है लहसुन के साथ और अदरक के साथ, ताकि इसकी हमक ख़त्म हो जाए। उसके साथ ही अब आपने भूनने के बाद हल्का सा इसमें अपने चॉप टमाटोज़ ऐड कर देने। जैसे ही आप चॉप टमाटोज़ ऐड करेंगे, आपने इसके अंदर जितने भी मसाला जात मैंने आपको शुरू में दिखाए हैं, अपनी क्वांटिटी के हिसाब से आपने वो मसाला जात इसमें ऐड करने हैं। नमक, हल्दी, लाल मिर्च, सूखा धनिया, थोड़ा सा ज़ीरा, ये चीज़ें आपने इसके अंदर शामिल कर देनी और इसको थोड़ी देर के लिए पकाएं ताकि टमाटर अच्छी तरह से भुन जाएं, इसके अंदर गोश्त अच्छी तरह से भुन जाए। उसके बाद आपने इसके अंदर कद्दू ऐड कर देना है। जी अब आपने इसके अंदर अपनी सब्ज़ी ऐड कर देनी है, जो कि मेरे पास कद्दू है, मैं इसको इसके अंदर डाल दूँगी। कद्दू डालने के बाद आपने इसको फिर थोड़ी देर के लिए इसकी भुनाई करनी है अच्छी तरह से, ताकि गोश्त के साथ कद्दू अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, अच्छी तरह से भुनाई हो जाए इन चीज़ों की। आप देख सकते हैं कि ये अच्छी तरह से कुक हो गया है। इसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। पानी ऐड करने के बाद मैं इसको एक मिनट ऐसे ही पकाऊंगी और उसके बाद मैं इसको प्रेशर दे दूंगी। आप देख सकते हैं मैंने इसको लिड दे दिया प्रेशर का, और आपने तकरीबन आई थिंक एट मिनट्स के लिए जब इसकी सीटी बज जाएगी तो आपने इसको खोल लेना है। आप देख सकते हैं कि मेरा मटन अच्छी तरह से, जो लैम्ब का गर्दन का गोश्त था, अच्छी तरह से कुक हो चुका है। बिल्कुल सॉफ्ट टेंडर सा मेरा वो टेक्सचर तैयार हो गया सालन का। अब मैं इसके अंदर अपना चॉप्ड कोरिएंडर्स और जो ग्रीन चिलीज़ थी मेरे पास, मोटी वाली ग्रीन चिली मैं यूज़ करती हूँ, वो इसके अंदर ऐड कर दूँगी। इतनी अच्छी खुशबू आती है इस ग्रीन चिली की और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। अब इसको एक से दो मिनट पकाने के बाद ऐसे धनिया और हरी मिर्चें डाल के मैं एक से दो मिनट के लिए इसके ऊपर दोबारा से लिड दूंगी, ताकि वो जो हरी मिर्ची और धनिया का एक फ्लेवर और एक खुशबू आ जाती है ना, वो उस सालन के अंदर चली। आप देख सकते हैं कि सालन ने ऑयल भी छोड़ दिया है और इतना मज़े की उसकी लुक तैयार हुई है। इसको सर्व करते हैं, आइए मैं आपको दिखाती हूँ। बहुत ही मज़े का झटपट Kaddu goshat बिल्कुल रेडी है। आप भी खाएं, दुआओं में याद रखें। Thank you so much watch करने के लिए।